तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफ़ी सारी इमेजेस आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। आप यहाँ से सर्च करना चाहें तो यहाँ से आप इसे सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ से आप आइकन्स इंसर्ट करना चाहें तो यहाँ से आप आइकन्स भी यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं PowerPoint के Slides Block के बारे में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस तरीके से PowerPoint के Slides Block का इस्तेमाल करके एक अच्छी प्रेजेंटेशन क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कम्प्लीटली इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं Slides के सभी ऑप्शंस के बारे में। पिछली वीडियो में हमने आपको बताया था कि आप किस तरीके से क्लिपबोर्ड ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा PowerPoint के सभी इंटरफेस के बारे में एक एक करके हमने इन्फॉर्मेशन दी थी। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको Slides के सभी ऑप्शंस के बारे में बताने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं क्लिपबोर्ड ऑप्शन के बाद हमारे पास जो नेक्स्ट ब्लॉक आता है वो है Slides Block का। इसमें आप देख सकते हैं सबसे पहला ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देता है न्यू Slides का। इस पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको काफ़ी सारे थीम्स दिखाई देंगे, जिसमें से आप किसी भी थीम को यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं अपने टाइटल के लिए। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहला आपको दिखाई दे रहा है टाइटल स्लाइड का, जो कि ऑलरेडी यहाँ पर आपके सामने रिफ्लेक्ट कर रहा है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं टाइटल एंड कंटेंट का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप अपना टाइटल भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप यहाँ पर चाहें तो अपना कंटेंट भी ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से फर्स्ट स्लाइस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं अपने इंस्टीट्यूट का नाम डाल देता हूँ। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं excel infotech और यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा बॉक्स हमें दिखाई दे रहा है सब टाइटल के लिए, तो हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं कंप्यूटर इंस्टीट्यूट। इतना करने के बाद हम यहाँ से नेक्स्ट स्लाइड पर आ चुके हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे सामने क्लिक टू ऐड टाइटल का एक और ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है। तो मान लीजिए हम यहाँ पर अपने कोर्सेज को डिफाइन करने वाले हैं, तो यहाँ पर क्लिक करते हुए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं कोर्सेज और उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने क्लिक टू ऐड टेक्स्ट का भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है और नीचे की तरफ आपको काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, जिसमें हम सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक टू ऐड टेक्स्ट का ऑप्शन समझाने वाले हैं। तो जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हम यहाँ पर अपने टेक्स्ट के माध्यम से अपने कोर्सेज को यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं D C A, A D C A, या फिर यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं M D C I T या फिर बी सी सी। इस तरीके से आप चाहें तो अपने कोर्सेज को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम दोबारा से इसी टाइटल को ले लेते हैं। तो दोस्तों, इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ नीचे की तरफ आपको यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, जिसके माध्यम से आप यहाँ पर अपने Slides को और ज्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हैं। जैसे यहाँ पर सबसे पहला आपको ऑप्शन दिखाई देता है स्टॉक इमेजेस का। इस पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफी सारी इमेजेस आपको यहाँ पर दिखाई देंगी। आप यहाँ से सर्च करना चाहें तो यहाँ से आप इसे सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ से आप आइकन्स इंसर्ट करना चाहें तो यहाँ से आप आइकन्स भी यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं कटआउट पीपल्स का भी आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है।
यहाँ से भी आप अपने हिसाब से जो भी पीपल्स को सेलेक्ट करना चाहें, जो भी कटआउट्स को सेलेक्ट करना चाहें, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टिकर्स भी आपको दिखाई दे रहा है, वीडियोस आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, इलिस्ट्रेशंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं कार्टून पीपल्स का भी ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जिसको इस्तेमाल करके आप अपनी Slides को और ज़्यादा अट्रैक्टिव यहाँ पर बना सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं हम सबसे पहले इमेजेस वाले पार्ट्स को यहाँ पर सेलेक्ट करने वाले हैं और यहाँ से हम किसी भी इमेज को सेलेक्ट करके जैसे इंसर्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारी वो इमेज यहाँ पर हमें रिफ्लेक्ट हो जाएगी। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं डिजाइनर्स के हिसाब से आपको यहाँ पर काफी सारी थीम्स आपको दिखाई देंगी, जिसमें आप किसी भी थीम का इस्तेमाल करके आप अपनी Slides को और ज्यादा अट्रैक्टिवफुल बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम चाहते हैं ये जो Slides है हमारी ये फुल स्क्रीन पे हमें यहाँ पर दिखाई दे, तो हम इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो इमेज है वो यहाँ पर हमें फुल स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं दूसरा ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलता है क्लिक टू ऐड टाइटल और इमेजेस और वीडियोस का। तो इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपकी इमेजेस यहाँ पर आपको हाफ साइड में दिखाई दे रही है। और इसके अलावा आप यहाँ पर चाहें तो इसके बारे में यहाँ पर टाइटल ऐड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर चाहें तो और भी इमेजेस वीडियोस यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। कंट्रोल एम की मदद से हम यहाँ पर एक और Slides को इंसर्ट कर लेते हैं और उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देता है पिक्चर्स का। मान लीजिए आपके पीसी में कोई ऐसी पिक्चर है जिसको आप यहाँ पर सेट करना चाहते हैं, इंसर्ट करना चाहते हैं, तो इस पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने ये इमेजेस दिखाई दे रही है। मान लीजिए ये हमने एक इमेज ले रखी है वन डॉट पी एन जी के नाम से। इसको सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर इंसर्ट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमने PowerPoint का लोगो यहाँ पर इंसर्ट कर लिया है, यानी ये हमारी जो इमेज है वो PowerPoint का लोगो है। इसी तरीके से अगर आप और भी फीचर का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको आइकन्स का स्पेशली बटन मिल जाता है। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर वही इमेजेस का पार्ट हमारा खुल गया है जिसमें हमें आइकन्स को रिफ्लेक्ट कर रहा है। अगर आप आइकन के माध्यम से किसी भी टॉपिक को यहाँ पर आप रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं आपको काफी सारे ऑप्शंस यहाँ पर दिखाई देते हैं, काफी सारे आइकन्स आपको दिखाई देते हैं, जिसमें आप यहाँ पर अपनी कैटेगरी को सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किस कैटेगरी का यहाँ पर आइकन चाहिए। तो यहाँ पर आप क्लिक करते हुए अपने हिसाब से अपने आइकन्स को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ से किसी भी आइकन को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो मान लीजिए एग्जाम्पल के माध्यम से हम यहाँ पर इस आइकन को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर इसे इंसर्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका आइकन आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं डिजाइनर टैब में आपको यहाँ पर आपके डिजाइन दिखाई दे रहे हैं कि आप इस आइकन को कितने तरीके से यहाँ पर यूज कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम इस वाले पार्ट को यहाँ पर सेलेक्ट करने वाले हैं। इस वाले ऑप्शन पर जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो आइकन्स है वो यहाँ पर काफी ज्यादा जूम हो चुका है। इसके अलावा एक डिजाइन में कन्वर्ट हो चुका है। यहाँ पर आप चाहें तो इसके बारे में टाइटल और इसके बारे में कोई भी डिस्क्रिप्शन यहाँ पर आसानी से टाइप कर सकते हैं। इसके अलावा हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देता है Smart Art Graphics का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर काफी सारे Smart Art दिखाई दे रहे हैं जो कि आपको एम एस वर्ड और एक्सेल दोनों में ही यहाँ पर मिलते हैं, जिसके माध्यम से आप किसी भी टॉपिक को यहाँ पर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर सर्कल्स को रिप्रेजेंट करना चाहते हैं, सर्कल के माध्यम से हम यहाँ पर किसी भी चीज को डिफाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको काफी सारे फीचर्स, काफी सारे ऑप्शंस दिखाई देते हैं। जैसे मान लीजिए हमने इसको यहाँ पर सेलेक्ट किया और यहाँ पर कर दिया इसे ओके।
ओके करते ही आप यहाँ पर देख सकते सर्कल के हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने ये ग्राफ हमारे सामने क्रिएट हो चुका है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं डिजाइनर टैब में भी आपको यहाँ पर काफी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, जिसके माध्यम से यहाँ पर आप इसे आसानी से कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो भी टेक्स्ट टाइप करना चाहें यहाँ पर इजीली यहाँ पर टाइप कर सकते हैं, या फिर अगर आप यहाँ पर चाहें तो टेक्स्ट टाइप here का इस्तेमाल यहाँ पर करके यहाँ पर भी इसको यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन हमें यहाँ पर दिखाई देता है इंसर्ट कैमियो का। इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अगर आपके पीसी में वेबकैम अटैच होगा तो सामने जो भी चीज होगी उसकी इमेजेस यहाँ पर क्लिक हो जाएगी और क्लिक होने के बाद वो यहाँ पर आपके सामने रिफ्लेक्ट हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। फिलहाल हमारे पीसी में वेबकैम हमने अटैच नहीं किया हुआ है, इसलिए हमें यहाँ पर नो कैमरा डिटेक्टिंग का मैसेज रिप्रेजेंट करना है। इसके अलावा हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं नेक्स्ट ऑप्शन हमें यहाँ पर मिलता है इंसर्ट वीडियोस का। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप यहाँ पर अपने पीसी में से किसी भी वीडियो को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर इस वीडियो को सेलेक्ट किया हुआ है और यहाँ से हम इसे इंसर्ट करते हैं। दोस्तों इंसर्ट करते हुए आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी यहाँ वीडियो यहाँ पर इंसर्ट हो चुकी है। आप चाहें तो इसे यहाँ से प्ले करके इसे सुन सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी वीडियो को यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा हम वापस से कंट्रोल एम करते हुए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं इंसर्ट टेबल का आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि आपको कितने नंबर ऑफ रो और कितने नंबर ऑफ कॉलम्स यहाँ पर इंसर्ट करने हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर नंबर ऑफ कॉलम्स को इंसर्ट करने वाले हैं थ्री और नंबर ऑफ रोज को इंसर्ट करने वाले हैं फाइव। और उसके बाद हम जैसे यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने टेबल्स इंसर्ट हो चुकी है। इसके अलावा यहाँ पर आप चाहें तो इसको और ज्यादा कस्टमाइजेशन यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए हम यहाँ पर इसे डिफाइन करके आपको समझा देते हैं कि इसका इस्तेमाल आप किस तरीके से कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है क्लिक टू ऐड टाइटल का एक ऑप्शन। तो मान लीजिए हम यहाँ पर अपने कोर्सेज को डिफाइन करने वाले हैं। हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं कोर्सेज। उसके बाद यहाँ से हम टेबल वाले ऑप्शन पर आएंगे और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं कोर्स नेम और उसके बाद यहाँ पर टाइप कर देते हैं ड्यूरेशन और उसके बाद यहाँ पर टाइप कर देते हैं फी। यहाँ पर मान लीजिए हम कोर्स का नाम टाइप कर देते हैं बीसीसी यानी बेसिक कंप्यूटर कोर्स और यहाँ पर हम इसकी ड्यूरेशन रखते हैं थ्री मंथ्स की और उसके बाद यहाँ पर इसका जो फी स्ट्रक्चर है वो लाइक टाइप कर देते हैं हम लोग फाइव थाउजेंड। इसके बाद इसी तरीके से आप यहाँ पर चाहें तो डीसीए को डिफाइन कर सकते हैं, अपने सभी कोर्सेज को एक एक करके यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने टेबल के माध्यम से अपने कोर्सेज को यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। इसके अलावा हम वापस से कंट्रोल एम का इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है इंसर्ट चार्ट का। इस पर जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये आपको काफी सारे चार्ट्स के फॉर्मेट्स आपको दिखाई दे रहे हैं। जैसे पाई चार्ट आप क्रिएट करना चाहते हैं तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
लाइन चार्ट के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, कॉलम चार्ट के लिए आप यहाँ पर इस ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। जिस तरीके से आप एम एस वर्ड या फिर एक्सेल में मैंने आपको इन सभी चीज़ों के बारे में इंफॉर्मेशन दी थी, उसी तरीके से आप यहाँ पर इन सभी ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं अपने PowerPoint के लिए। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर ओके वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको यहाँ पर टेबल आपको दिखाई देगी। इस टेबल के अंदर जो भी आप कस्टमाइजेशन करेंगे उसका इफेक्ट आपको इस ग्राफ पर यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर कोई भी वैल्यू यहाँ पर डाल करके एंटर करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कैटेगरी वन के अंदर वो वैल्यू यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो गई और उसी हिसाब से हमारा ये ग्राफ यहाँ पर बनता चला जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ से इसे कैंसिल करना चाहें तो कैंसिल कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको और ज़्यादा कस्टमाइज करने के लिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पर मिल जाते हैं, बिल्कुल एम एस वर्ड और एक्सेल की तरीके से। तो यहाँ पर आप इसे फुल्ली कस्टमाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर न्यू Slides के इन सभी ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं जो नेक्स्ट ऑप्शन आपको दिखाई देता है वो Section हेडर का आपको ऑप्शन दिखाई देता है। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने टाइटल को ऐड कर सकते हैं, यहाँ पर उसके बारे में डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दे सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं टू कॉन्टेंट का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने टाइटल को ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर दो कंटेंट्स को यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। फिर वो चाहे इमेजेस हो, वीडियोज हो, ग्राफिक हो, ऑडियो हो, कुछ भी हो, उसे आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपैरिजन का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर किसी भी चीज़ का यहाँ पर टाइटल यहाँ पर ऐड करके दो चीज़ों को आपस में कंपेयर कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर एम एस वर्ड और PowerPoint को कंपैरिजन करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर टाइप कर देंगे एम एस ऑफिस, जो कि इसका टाइटल है, और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं एम एस वर्ड और यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं ms PowerPoint. और उसके बाद इसे कंपेयर करने के लिए यहाँ पर आप चाहें तो इसके बारे में यहाँ पर डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप चाहें तो इमेजेस के थ्रू, ऑडियो के थ्रू, वीडियो के थ्रू या फिर आइकन्स वगैरह के थ्रू आप यहाँ पर इसे कंपेयर कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इन दोनों ऑप्शन का यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं टाइटल ओनली का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है। अगर आप यहाँ पर कहीं पर टाइटल को ऐड करना चाहते हैं तो केवल इस पर आपको क्लिक करना होगा, आपको टाइटल का एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसकी मदद से आप यहाँ पर टाइटल को ऐड कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर टाइटल टाइप कर रहे हैं अपना excel infotech. इसके बाद आप देख सकते हैं आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो है ब्लैंक्स का। अगर आप ब्लैंक वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने यहाँ पर बिल्कुल ब्लैंक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको कोई भी टाइटल कुछ भी आपको यहाँ पर दिखाई नहीं देगा। यहाँ पर अपने हिसाब से जिस भी इमेज या किसी भी चीज को रखना चाहें या खुद से क्रिएट करना चाहें तो यहाँ पर आपको एक बिल्कुल ब्लैंक स्लाइड आपको दिखाई देगी, जिसका इस्तेमाल आप यहाँ पर किसी भी चीज को रखने के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है कंटेंट विद कैप्शन का। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप अपने कंटेंट को ऐड कर सकते हैं और यहाँ पर उसका कैप्शन यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हैं पिक्चर विद कैप्शन का। अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्लिक करके आप कोई भी पिक्चर यहाँ पर आसानी से इंसर्ट कर सकते हैं और यहाँ पर उसके बारे में जो भी कैप्शन देना चाहें वो कैप्शन यहाँ पर दे सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पर थीम दिखाई देगी और थीम के माध्यम से आप इसे और ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हैं। तो दोस्तों ये सारे Slides के ऑप्शन थे। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक और ऑप्शन दिखाई देता है डुप्लीकेट सेलेक्टेड स्लाइड का एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। मान लीजिए हम इसी स्लाइड का एक डुप्लीकेट और बनाना चाहते हैं तो आपको केवल इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। ध्यान रहे आप जिस स्लाइड को यहाँ पर सेलेक्ट करके इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे उसी की ही डुप्लीकेट स्लाइड आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। इसके अलावा नीचे की तरफ आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको एक और ऑप्शन दिखाई देता है स्लाइड फ्रॉम आउटलाइन का। इसका इस्तेमाल आप तब कर सकते हैं जब मान लीजिए एम एस वर्ड में आपका कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसको आप चाहते हैं PowerPoint में इंसर्ट करना, तो आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर ए ए के नाम से एक डॉक्यूमेंट बनाया हुआ है जिसको हम यहाँ पर इसे इंसर्ट करके आपको दिखाने वाले हैं। तो इस फाइल को सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर इंसर्ट वाले बटन पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पर हमारा ये पैराग्राफ यहाँ पर इंसर्ट हो गया है, यानी उसके अंदर काफी सारे पैराग्राफ्स थे जिस पैराग्राफ को PowerPoint ने यहाँ पर इंसर्ट कर लिया है। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं रीयूज Slides का एक ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देता है। इसका मतलब ये है कि मान लीजिए आपने PowerPoint की पहले से ही कोई स्लाइड बनाई हुई है जिसको आप यहाँ पर दोबारा से यूज करना चाहते हैं, तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हुए इसे यहाँ से आप ब्राउज करेंगे। ब्राउज ऑप्शन को सेलेक्ट करते हुए यहाँ पर अपनी PowerPoint की स्लाइड को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं एग्जांपल के लिए हमने एक छोटी सी स्लाइड एक दो पेज की यहाँ पर बनाई हुई है एबीसी के नाम से। इसको सेलेक्ट करते हुए जैसे हम यहाँ पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्लाइड हमारी यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है। इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो स्लाइड है वो यहाँ पर ऐड हो चुकी है। तो इस तरीके से आप इस ऑप्शन का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं लेआउट्स में आपको वही सारे लेआउट दिखाई दे रहे हैं जिसके बारे में मैंने अभी आपको यहाँ पर समझाया। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं रिसेट का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है। जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पर Slides के अंदर कुछ चीजों को यहाँ पर छेड़ दिया है, यानी बड़ा या छोटा या कस्टमाइज कर दिया है। अब आप ये चाहते हैं कि वापस से हमारी जो स्लाइड है वो वापस से रिसेट हो जाए, तो इस वाले ऑप्शन पर एक बार आप क्लिक करके इसे वापस से रिसेट कर सकते हैं। यानी जितनी भी चेंजेस आपने इसमें की है Slides के अंदर वो सारी चेंजेस यहाँ पर एक बार में रिसेट कर दी जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं Section का आपको एक ऑप्शन दिखाई देता है जिसमें अगर आप चाहें तो आप अपनी स्लाइड को Section में भी डिवाइड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के माध्यम से मान लीजिए हम यहाँ पर चाहते हैं छह नंबर की स्लाइड के बाद यहाँ पर एक Section को ऐड करना, तो यहाँ पर आप जाकर के एक ऐड Section पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Section आपका ऐड हो चुका है और यहाँ पर आप अपने Section का कोई भी नाम दे सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर दे देते हैं Section वन और यहाँ से इसे रीनेम कर देते हैं। इतना करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा Section यहाँ पर ऐड हो चुका है। इस छोटे से डॉट पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं आपका पूरा का पूरा जो नीचे का स्लाइड है वो यहाँ पर इस Section के अंदर हाइड हो चुका है। और वापस से इस वाले डॉट पर जैसे आप क्लिक करेंगे वापस से आपका Section यहाँ पर रिप्रेजेंट हो जाएगा। इसी तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं अपने Section को यहाँ से आप रीनेम कर सकते हैं।
रिमूव कर सकते हैं। Remove All Section पर अगर आप क्लिक करेंगे, आपने जितने भी Section यहाँ पर क्रिएट करे हुए हैं वो सारे Section यहाँ से एक बार में रिमूव हो जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं Collapse का भी आपको एक ऑप्शन यहाँ पर दिखाई देता है। जैसे हम यहाँ पर एक बार Collapse का यूज करते हैं तो आप देख सकते हैं Section हमारा वन और इसके अलावा जो डिफॉल्ट Section था हमारा जिसमें छह Slides थी हमारी, वो हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। इस पर क्लिक करते हुए जैसे हम यहाँ पर Expend All करेंगे तो वापस से हमारा सारा Section यहाँ पर वापस से एक्सपेंड हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप Slides ऑप्शन का PowerPoint के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।